हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दलों के नेताओं के साथ हमारे समध अच्छे ही हैं और लोक तंत्र में हमारी दुश्मन ही नहीं होती है समध अच्छे होने ही चाहिए अब सवाल यह है कि मैं मेरे समधों को समालू कि उड़िशा के भाग्य की चिंता करू तब मैंने रास्ता चुना कि मैं उड़िशा के उजवल भविश्यकर के लिए अपने आपको खपा दूँगा उसके लिए मेरे समधों को मुझे अगर बली चड़ाना पड़ेगा तो मैं उड़िशा की भलाए के लिए बली चड़ाऊंगा और चुनाव के बाद मैं कन्विश करूंगा हरे को मुझे किसी की दुश्मन ही नहीं है लेकिन पचीस साल से उड़िशा में प्रगति नहीं हो और सब्चे बड़ी चिंता ऐसी है कि कुछ एक ऐसी टोली है जिसने पूरे उड़िशा की ववस्ता को कबजा कर लिया है ऐसा लगता है पूरी ववस्ता को बंदक बना दिया है और जब इतना बंदक बना दिया है तो बहुत स्वाभाविक है कि उड़िशा अगर उस बंदवनों से बाहर आएगा तो उड़िशा खिलेगा उड़िशा की एस्मिता का सवाल है इतने प्राकुर्तिक संसाधन है उडिशा के पास एक समरुद्ध राज्य के गरीब लोग देखकर के दुख होता है हिंदुस्तान के समरुद्ध राज्यों में उडिशा है इतनी प्राकुर्तिक संपदा है और हिंदुस्तान के गरीब लोगों के राज्य में भी और इसलिए उड़ीजा की लोगों को उनका हग मिलना चाहिए उड़ीजा को उसकी अस्मिता मिलनी चाहिए उड़ीजा का भाग बदल रही है। मैंने कहा है कि उडिशा की वर्तमान सरकार की एक्सपारी डेट चार जून है और दस जून को बीजेपी का मुख्यमंत्री उडिशा में शपत लेगा